आपको पता है Tata Power 1910 से शुरू हुई थी by the name of Tata Hydroelectric Power Supply Company Limited. और आज इतने सालों बाद Tata Power के पीछे इतना क्रेज है, इतनी एक्साइटमेंट है, और आपने Fisdom को इतने क्वेश्चन भेजे हैं Tata Power के रिगार्डिंग, तो गोला को तो वीडियो बनानी पड़ेगी इसमें। तो आज गोयला आपके लिए पूरे Tata Power का Fundamental Analysis, इसमें क्या रिस्क है, इसके टेक्निकल एनालिसिस, हर चीज़ कवर करूंगा सो दैट आपका डिसीजन मेकिंग गेट्स ईजियर कि इस स्टॉक का करना क्या है। Hi guys, my name is Harsh Goila. I'm an investor, trainer and mentor in stock markets. और शुरू कर जाते हैं यार। सबसे पहला इन्वेस्टर है ना, कंपनी के बारे में ये तो जान ले कंपनी करती क्या है। आइए सर, नाम से पता चलता है पावर के बिजनेस में। ये क्या करती है, इनका बिजनेस ना चार भागों में बटा हुआ है। सबसे पहला पार्ट इनका आता है जनरेशन सेगमेंट, जहां पे बिजली को मास स्केल में प्रोड्यूस करते हैं, एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं थ्रू हाइड्रोइलेक्ट्रिक सोर्सेज और ट्रेडिशनल सोर्सेज जैसे जैसे कोल हो गया, गैस हो गई, ऑयल हो गई, उनसे बिजली जनरेट करते हैं। इनका सेकंड बिजनेस का पार्ट आता है transmission एंड distribution. इसका मतलब जो इतनी हाई वोल्टेज बिजली है उसको तो पहले अपने distribution नेटवर्क के थ्रू हर जगह भेजेंगे, इसको बोलते हैं transmission. और distribution कब होता है, जब इतनी हाई वोल्टेज बिजली को तोड़ के स्मॉल स्मॉल वोल्टेजेस में, छोटे छोटे कैपेसिटीज में कमर्शियल या नॉन कमर्शियल यूज के लिए, एंड यूज के लिए भेज देंगे। इनका थर्ड सेगमेंट आता है renewable segment, and this is very exciting. Renewable energy से ये एनर्जी जनरेट कर रहे हैं। एज ऑफ नाउ ये है विंड, ये है सोलर। एंड फोर्थ इनका बिजनेस सेगमेंट आता है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कैसे, ये बड़े प्रोजेक्ट्स उठाते हैं, छोटे प्रोजेक्ट्स उठाते हैं, जैसे कि ईवी चार्जिंग स्टेशन लगा देंगे, फिर किसी की पूरी छत में सोलर पैनल्स लगा देंगे। तो ऐसे टाइप के प्रोजेक्ट्स भी Tata Power लेता है। अब हम इन्वेस्टर हैं भाई, ये तो चलो ठीक है, बट हमारे लिए ये जानना बड़ा जरूरी है कि कंपनी का कोर बिलीफ क्या है, कंपनी जाना क्या चाह रही है भाई, फ्यूचर क्या है कंपनी का। तो Tata Power का ना फंडामेंटल जो कोर जिस पे वो काम कर रहे हैं इज दैट वो हिंदुस्तान का कार्बन फुटप्रिंट कम करना चाहते हैं। They want to shift towards more environment friendly things. कैसे? दो तरीकों से प्लान करें। सबसे पहला, जो घर में हम बिजली यूज कर रहे हैं, it is not fully efficient. जितनी हम बिजली यूज कर रहे हैं ना, उसका और भी ऑप्टिमम यूज होता है। उतनी सी बिजली में बहुत सारी और चीज़ें चल सकती हैं। तो Tata Power एक तो उसमें काम कर रहा है। सेकेंड चीज़, renewable energy. Tata Power as of now इनकी वन थर्ड एनर्जी सिर्फ रिन्यूएबल सोर्सेज से आती है, जैसे विंड, जैसे सोलर। और ये बोल रहे हैं बाय 2045 100% power generation सिर्फ और सिर्फ रिन्यूएबल सोर्सेज से होगा। और ये हो गया तो ये बहुत बड़ी चीज होगी। भाई देख, कॉमन बात है, कंपनी के मैनेजमेंट तो कुछ भी बोल देगी, वो तो ये बोल देंगे पूरी दुनिया जहान बदल देंगे in time to come, but actuality में होगा ये ना एक सही क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन का आंसर पता चलता है हमें डेटा से, हमें फैक्ट्स पता चलता है कि company as of now on ground क्या कर रही है, is it taking actions to reach towards its goal. और इस केस में लग रहा है हाँ, मैं दिखाता हूँ कैसे।
अब आप देखेंगे फाइनेंशियल ईयर 2023 में जो इन्होंने एक्सपेंशन किया है बिजली में, 93% of it is only in renewable sources, जहां पे Tata Power ने अपना सोलर का पोर्टफोलियो 1600 मेगावाट से बढ़ा दिया। ये अपने ईवी चार्जिंग जो स्टेशन हैं ऑलरेडी 3800 पब्लिक और सेमी पब्लिक स्टेशंस और अप्लाई करने वाले हैं, 39,000 और घर में होम चार्जर्स अप्लाई करने वाले हैं। और ये कैसे होगा, ये बहुत सारी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट इंस्टीट्यूट से टाई अप कर रहे हैं to make this process even faster. But क्या ये एक्सपेंशन लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल हो पाएगा? एज ऑफ नाउ तो लग रहा है, बिकॉज इस कंपनी ने फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए 12,000 करोड़ का अपना बजट सेट किया है, जो ये बिजनेस में और इन्वेस्ट करेंगे distribution नेटवर्क बढ़ाने के लिए और एनर्जी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए। और ये तो चलो हो गई बड़ी लॉन्ग टर्म की बात है, एक काम करते हैं छोटे टर्म में लेते हैं। लेट अस सी कि ये कंपनी क्या कर रही है इन क्वार्टर फोर ऑफ एफ वाई ट्वेंटी थ्री, ठीक है। इसमें क्या प्लान कर रही है? सबसे पहली चीज, इन्होंने एक और कॉन्ट्रैक्ट जीता है जहां 400 मेगावाट्स की प्रोडक्शन का प्रोजेक्ट लिया है फॉर रूफटॉप्स। फिर एक और 510 मेगावाट का पीपीए साइन हो गया है with Tata Power Delhi distribution limited, और ये one of the largest hybrid projects होने वाला है। उसके बाद इनको काफी लेटर ऑफ अवार्ड्स भी मिल चुके हैं, जिसको हम बोलते हैं एल ओ ए। सबसे पहला इनको एल ओ ए मिला है from Rajasthan for setting up a 1755 crore 300 megawatt solar project, और ऐसा ही एल ओ ए इनको दिया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट में। क्यों? क्योंकि Tata Power ने वहां लगाया था 200 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट। तो क्या कंपनी एग्रेसिवली ग्रो कर रही है? डेटा से दिख रहा है, हाँ। अब इसके बाद ना इनकी एक ऐप है by the name of easy charge, ठीक है, ईजी चार्ज। अब चांसेस तो बहुत हाई हैं कि अगर आप या आपके आसपास कोई इलेक्ट्रिकल व्हीकल ओन करता है ना, उसके फ़ोन में ये ऐप होगी होगी। तो बेसिकली इस ऐप में आप जाओगे, आपको दिख जाएगा कि कौन से चार्जिंग स्टेशन आपके पास है। अब जब कोई ये ऐप यूज़ करता है, इट इज़ कन्वीनियंट, तो Tata Power उसको और सेल करता है, उसको और सर्विसेज देता है। और अपना ईवी चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क बढ़ाने के लिए ना Tata Power ने ओ ई एम्स को हायर किया है, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स को हायर किया है, सो दैट वो एक्सपेंशन और भी ज़्यादा जल्दी कर पाए। और ये सब क्यों हो रहा है? Because of their partnerships and collaborative behaviour. ये थ्री व्हीलर्स के लिए भी आना चाह रहे हैं, ये टू व्हीलर्स के लिए भी चार्जिंग स्टेशन बनाना चाह रहे हैं। इनकी कोयम्बटूर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से टाई अप हुआ है इन तमिलनाडु, वहां पे 20 न्यू चार्जिंग स्टेशन लगाएंगे। उसके बाद गेल इन बैंगलोर, वहां पे चार्जिंग स्टेशन लगा रहे हैं। स्टेट बैंक का टाइप हो गया है, हर ब्रांच के सामने ये चार्जिंग स्टेशन लगाना चाहते हैं। मुंबई के आर सिटी मॉल से टाइप हो गया है, जहां पे भी चार्जिंग स्टेशन लगा रहे हैं। तो अगर आप डेटा देखोगे ना, this company is aggressive, they are growing like crazy. फिर पॉइंट आता है रिडक्शन ऑफ एटीसी लॉसेस। अब एटीसी लॉस को मैं सिंपल बताऊं, अगर सपोज Tata Power के प्लांट ने 100 मेगावाट की बिजली यूज की, तो अगर 100 मेगावाट की बिजली बिल हो गई Tata Power की तरफ से, इसका मतलब क्या हुआ, जितनी बिजली बनाई गई उतनी ही डॉट टू डॉट कंज्यूम हुई without any wastage. But reality में ऐसा होता नहीं है, बिकॉज बिजली को बनाने में और यूज करने में ना काफी जगह वेस्टेज होती है। दो टाइप की वेस्टेज होती है, सबसे पहले तो हो गई टेक्निकल वेस्टेज। अब अगर इनका कोई जनरेटर ठीक नहीं है या लाइंस ठीक नहीं है या मेंटेन नहीं है, वहाँ पे बिजली वेस्ट होती है। सेकेंड वेस्टेज होती है कमर्शियल वेस्टेज, मतलब एंड यूज में बिजली का हेरा फेरी कर रहा है, उनका मीटर अच्छे से काउंट नहीं कर रहा, तो इसको बोलते हैं ATC losses. As of now Tata Power के एटीसी लॉसेस 11 टू 23%। अब Tata Power ये बोल रहा है they are going to heavily invest in their distribution network. Transmission और distribution का नेटवर्क है उसका लॉस ये बहुत कम करने वाले हैं, और ये बोल रहे हैं कि ये अपना लॉस बाय 2025 कर देंगे सिर्फ 12 टू 15%, विच ऑनेस्टली अगर ये हो गया it is going to increase their margins like crazy. फिर पॉइंट आता है डेट का। देखो यार, कोई भी कंपनी जिसमें डेट ज्यादा हो, जिसमें उधारी ज्यादा हो, उस कंपनी से पहले ही आप हाथ जोड़ लो, बिकॉज चांसेस कंपनी के डूबने के बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। डेट इक्विटी रेशियो आइडियली 1 से कम होना चाहिए, बट गोयला की आप मानोगे तो 0.5 से कम होना चाहिए। अब Tata Power का डेट इक्विटी रेशियो इन 2018 2.42 टाइम्स था, विच वाज रिडिकुलसली हाई। अब ये हो गया है 1.03 टाइम्स, बहुत मार्जिनली है बट ज्यादा है। तो ना ओवरऑल देखोगे the story of Tata Power, what Tata Power is doing, ये बड़ा ही एक्साइटिंग है, बहुत ही एम्बिशियस है, and they have data to prove it, वो जिस कदम में जा रहे हैं, एंड दैट इज वाई बहुत सारे इन्वेस्टर्स के एक्साइटेड है। चांसेस आप खुद एक्साइटेड हो इसलिए आप ये वीडियो देख रहे हो, बट सिर्फ एक्साइटमेंट से स्टॉक खरीदना इज नॉट वाइज. जरूरी ये है हम इस स्टॉक के रिस्क भी समझें। अब पावर इंडस्ट्री का सबसे बड़ा रिस्क होता है कि एक सिक्लिकल सेक्टर है। सिक्लिकल मतलब ये सेक्टर ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है फिर नीचे आता है। ये स्ट्रक्चरल सेक्टर नहीं है जहां पे आपको स्टेबल ग्रोथ मिलती रहेगी, and for a long term investor ये रिस्क है। और ये मैं आपको डेटा दिखा रहा हूँ। आइए, ये Tata Power का पीएनएल अकाउंट है। अब आप देखेंगे इनका प्रॉफिट मार्जिन 2011 में था 24%, यही प्रॉफिट मार्जिन 2021 में 7% रह गया, और अभी ट्रेलिंग 12 मंथ्स मतलब इमीडिएट पास्ट 12 मंथ्स में ये 13% है। तो उसका एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम Tata Power का यही है कि ये बहुत ज्यादा ही सिक्लिकल बिजनेस है। आप जाते हैं फाइनेंशियल्स में, इनकी sales growth for the past 3 years is 23.7%, profit growth for the past 3 years is 133%, which is just fantastic. Operating profit margin 14%, ROE is 12.6%, ROCE is 12.4% and debt equity is 1.03. अगर मैं स्टॉक की वैल्यूएशन की बात करूँ ना, तो करंट पीई Tata Power की है 22, जबकि इंडस्ट्री पीई है 34.5। तो अगर मैं इंडस्ट्री से कंपेयर करूंगा तो भाई Tata Power एक हैवी डिस्काउंट में मिल रहा है। बट अगर मैं Tata Power की पीई की हिस्ट्री देखूं, मैं Tata Power की 3 ईयर मीडियन पीई देखूं, तो ये है 18.2। अभी Tata Power की पीई क्या चल रही है 22। Is it expensive? हाँ, ओवरऑल इंडस्ट्री के हिसाब से तो Tata Power सस्ता है, बट अगर आप सिर्फ Tata Power को कंपेयर करोगे उसके पास से, तो Tata Power अभी काफी महंगा चल रहा है। वाई? बिकॉज सेम रीजन है, इन्वेस्टर्स स्टॉक को भर भर के खरीद रहे हैं बिकॉज एक्साइटमेंट इतना ज्यादा है। अब आ जाते हैं टेक्निकल्स में, और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये है इसका करंट सपोर्ट, ये है इसका रेजिस्टेंस। अब आप मुझे दो चीजें बता दो। सबसे पहला, Tata Power में इन्वेस्ट करोगे कि नहीं, एंड दूसरी चीज, स्टॉक का नाम बताओ। आपको पता है ना, इस चैनल पे आपको पूरी एनालिसिस मिल जाएगी।
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.